अपनी weight loss journey share करूँगी और ये वीडियो स्पेशली हाउस वाइफ्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। अगर पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और मेरी वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। से फोर मंथ्स में मैंने अपना वेट 27 केजी लूज़ किया था और मैं क्या खा रही होती थी और क्या नहीं खा रही होती थी तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ सब शेयर करूँगी। इस वीडियो को देखने के बाद आपको मोटिवेशन भी मिलेगी और आप इजीली अपना वेट भी रिड्यूस कर सकेंगी। तो जी, मैं अपने दिन का आगाज़ नीम गर्म पानी के साथ करती थी और क्योंकि मुझे आदत थी चिल पानी पीने की तो मैं वो मैंने छोड़ दी थी और सुबह उठते साथ ही मैं एक ग्लास जो है वो नीम गर्म पानी लेती थी और उसमें एक लेमन ऐड कर लेती थी और सर्दियों के सीज़न में मैं एक टेबल स्पून हनी भी ऐड कर लेती थी। तो इस पानी ने मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा दिया और सर्दियों के सीज़न में तो मैं बाकी दिन भी कोशिश करती थी कि मैं नीम गर्म पानी पी लूँ, लेकिन गर्मियों में मैं रूम टेम्परेचर पानी पे आ जाती थी। तो इसलिए अगर आपने अपना वेट कम करना है तो सबसे पहले आपको ये आदत अपनानी होगी कि दिन में दो ग्लास आप नीम गर्म पानी पी लिया करें, चाहे उसमें लेमन ऐड कर लें या हनी ऐड कर लें, ये आप पे डिपेंड करता है। सुबह काफ़ी अर्ली शुरू हो जाती थी तो बच्चों को स्कूल भेजने के बाद मैं थोड़ी-सी भूख फ़ील कर रही होती थी, तो फिर मैं क्या करती थी कि उस टाइम पे मैं नाश्ता वगैरह तो मैं नहीं करती थी, लेकिन मैं कोई ना कोई फ्रूट खा लेती थी। जो भी कोई सीज़नल फ्रूट घर में पड़ा हुआ है, मैं वो खा लेती थी, लेकिन ख़ास तौर पे मुझे सुबह एप्पल खाना बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर मीडियम साइज़ का एप्पल है तो मैं पूरा खा लेती थी और अगर बड़ा एप्पल है तो मैं उसे हाफ़ कट करके खा लेती थी। और मैं इसका छिलका नहीं उतारती थी, मैं छिलके के साथ ही खाती थी, क्योंकि जब हम हेल्दी वे से डाइटिंग करते हैं तो वो हमें फ़ायदा देती है, वरना काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स भी हो जाती हैं। अगर हमारे में एनर्जी लेवल डाउन है तो हमें बहुत सी प्रॉब्लम्स का भी सामना करना पड़ता है, तो इसलिए मैं काफ़ी हद तक अपनी हेल्थ का भी ख्याल रखती थी। ट्वेंटी मिनट्स का उसके बाद मैं वर्कआउट करती थी और ये कुछ एक्सरसाइजेज थी जो कि मैंने यूट्यूब से ही सीखी हुई थी, तो मैं उसकी ट्वेंटी ट्वेंटी स्टेप के मैं सेट लगा लेती थी और जॉगिंग स्टाइल में मैं रनिंग कर लेती थी, यानी कि घर में ही ये मैं सारे स्टेप्स फॉलो कर लेती थी। और क्योंकि Exercise वगैरह कुछ भी हैं वो आप घर में भी इजीली कर सकते हैं, उसमें कहीं आपको जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। और ख़ास तौर पे Exercise करने से पहले अगर आप कोई ना कोई फ्रूट खा लेते हैं, जैसे कोई एक बनाना खा लें, कोई एक एप्पल खा लें, तो वो ज़्यादा बेस्ट होता है बजाय इसके कि आप बिल्कुल खाली पेट Exercise या आप वॉक वगैरह करें। Exercise से हमारा फ़ैट बहुत जल्दी बर्न होता है और आप दिन में किसी भी वक्त Exercise कर सकती हैं। बस ये है कि खाना खाए हुए आपको दो तीन घंटे गुजर जाने चाहिए। और इसके अलावा इसको घर में फ़ॉलो करना बहुत आसान है। आप यूट्यूब से Exercise देख के कोई भी दो तीन किस्म की एक्सरसाइजेज़ आप फ़ॉलो कर सकती हैं। उसके बाद जी आ जाते हैं नाश्ते की तरफ, क्योंकि वर्कआउट करने के बाद बहुत ज़्यादा भूख लग रही होती है, तो एक घंटे के अंदर अंदर हमें अपना नाश्ता या खाना पीना कर लेना चाहिए, क्योंकि फिर हम जो भी खाते हैं वो बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है और हमारी बॉडी उसे फ़ैट में भी बदलने नहीं देती है। तो नाश्ते में तो जी मुझे हमेशा एग खाना ही पसंद है, चाहे वो ऑमलेट हो चाहे फ्राई हो।
तो और साथ में जो ब्रेड के मैं टोस्ट की हुए स्लाइस जो हैं वो मैं कभी दो ले लेती थी और कभी एक ले लेती थी। लेकिन एग मैं मस्ट लेती थी क्योंकि नाश्ते में प्रोटीन का इस्तेमाल ज़रूर होना चाहिए। तो एग से बढ़कर और क्या चॉइस होगी कि हम इससे प्रोटीन हासिल करें। और नाश्ता कर लेने के बाद मैं खजूर वगैरह भी खा लेती थी। आप चाहें तो नाश्ता करने से पहले भी खजूर खा सकते हैं और खजूर के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, इसमें बहुत ज़्यादा विटामिन्स होते हैं और ख़ास तौर पे जो लोग विटामिन्स की टैबलेट्स वगैरह खाते हैं तो जी उनके लिए तो ये गुड न्यूज़ है कि अगर वो डेली बेसिस पे खजूर का इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे तो एक महीने के बाद उन्हें विटामिन्स की टैबलेट्स खाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आपकी जान छूट जाएगी। इसमें इतने ज़्यादा विटामिन्स होते हैं। जब हम वेट रिड्यूस करने की तरफ आते हैं तो ज़ाहिर है कि हम पोर्शन कंट्रोल करते हैं अपनी फ़ूड का, तो फिर उसमें हमें अपना एनर्जी लेवल बहाल रखने के लिए खुराक की भी ज़रूरत होती है, तो उसके लिए बेस्ट चॉइस है कि हम दिन में तीन से चार खजूर खा लें। उसके बाद जी मैं सबसे पहले अपना डिटॉक्स वाटर तैयार करती हूँ क्योंकि मुझे पूरा दिन डिटॉक्स वाटर पीना बहुत ज़्यादा पसंद है। कहीं पर भी गए तो मैं अपनी ये बॉटल साथ ही ले जाती हूँ। तो इसके लिए मैं एक लेमन को धोकर तो मैं सेंटर से कट कर लेती हूँ और फिर एक कुकम्बर ले लेती हूँ और उसे भी अच्छे से धो लेना है और उसे भी सेंटर से कट कर लें और हाफ़ कुकम्बर नेक्स्ट टाइम के लिए संभाल लें और हाफ़ कुकम्बर को पीसेस में कट कर लें। उसके बाद आप चाहें तो चिल पानी ले लें, चाहे तो रूम टेम्परेचर पानी ले लें, जिस तरह भी आपको पीना पसंद है। तो डेढ़ लीटर पानी जो है वो मैं जग में डाल लेती हूँ और उसके बाद ये जो कुकम्बर को मैंने स्लाइसेस में कट किया था ये भी डाल दूँगी और साथ में लेमन भी ऐड कर दूँगी और कुछ पत्ते जो हैं वो पुदीने के हैं, इन्हें भी अच्छे से धोकर तो मैं इसमें डाल दूँगी। ये स्किन की प्रॉब्लम्स का भी हल है और इससे हमारी स्किन भी बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है और डिटॉक्स वाटर जो है वो हमारा वेट भी रिड्यूस करने में हेल्प करता है और उसके और भी बेइंतहा फ़ायदे हैं। तो ये इस तरह से मैं इसे सारी चीज़ें इसमें डालकर तो कम से कम इसे मैं दो घंटों के लिए रख देती हूँ और जब तमाम न्यूट्रिएंट्स जो हैं पानी में आ जाते हैं तो उसके बाद मैं पूरा दिन ये पानी इंजॉय करती हूँ। जब पानी कम हो जाता है तो मैं उसमें दोबारा से और पानी ऐड कर लेती हूँ। अब देख लेते हैं जी कि मैं लंच में क्या खाती थी। तो जी लंच में मैं ज़्यादातर सैलड ही बना लिया करती थी जिसमें वेजिटेबल्स और फ्रूट्स मैं कट कर लेती थी। जो भी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स घर में पड़ी हुई हैं बस मैं सिंपल उन सबको मैं बारीक बारीक सा कट कर लेती थी। तो अभी मैं आपको बताती हूँ कि कौन-कौन से फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हैं। तो जी इनमें है खीरे, सेब, आड़ू, गाजर, बनाना और सफ़ेद चने। और कभी तो मैंने लाल लोबिया जो होता है रेड बीन्स वो भी बॉईल करके तो मैंने फ्रीज़ किया होता था तो मैं वो भी इसमें शामिल कर लेती थी। सलाद के पत्ते वो भी बारीक बारीक कट करके इसमें शामिल करना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, उसका टेस्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो बस मैं इन तमाम चीज़ों को अच्छे से धोकर कट करके तो मैं इन्हें किसी बॉल में डालकर तो मिक्स कर लेती थी और ये मेरा बहुत अच्छा सा लंच रेडी हो जाता था।
ये सैलड आप गर्मियों में, सर्दियों में किसी भी मौसम में इजीली बना सकते हैं क्योंकि ये वेजिटेबल्स और फ्रूट्स तो हर सीज़न में ही अवेलेबल होते हैं। आपको जो भी फ्रूट्स और जो भी वेजिटेबल्स पसंद हैं आप वो कट करके तो इस तरह से एक बॉल रेडी कर सकते हैं और ये इतने मज़े का सैलड बनता है कि दिल करता है कि एक ही टाइम पे ये सारा खा लिया जाए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लाइट वेट होता है। ये हमें एनर्जी देता है, हमारा एनर्जी लेवल बूस्ट करता है और हमें फुलनेस का एहसास देता है, लेकिन हमारा वेट बिल्कुल भी गेन नहीं करता और हमारा वेट और फैट बिल्कुल भी नहीं बढ़ाता। उसके बाद मैं इस पे डाल लेती हूँ थोड़ा सा चाट मसाला और दो तीन ड्रॉप्स लेमन के और दो तीन पत्ते कट करके पुदीने के भी मैं इसमें शामिल कर लेती हूँ। और सालन की क्रेविंग मुझे बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि सालन रोटी खाना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसलिए मैं क्रेविंग नहीं बढ़ाती हूँ। जो भी सालन घर में बना हो, चाहे वो दाल है, सब्ज़ी है, चिकन है, गोश्त है, जो भी है, तो मैं थोड़ा सा सालन ले लेती हूँ और साथ में मैं ये सैलड ले लेती हूँ, तो इसको मैं स्पून के साथ खा लेती हूँ। और अगर किसी दिन मुझे बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही हो रोटी की, तो मुझे लग रहा हो कि बस मुझे ज़रूर खानी चाहिए, तो फिर मैं क्या करती हूँ कि आधी से भी आधी जो क्वार्टर रोटी होती है वो मैं थोड़ी सी ले लेती हूँ, साथ में बस टेस्ट कर लेती हूँ ताकि मेरी क्रेविंग पूरी हो जाए और ज़्यादा फोकस मेरा इस सैलड पर ही होता है। जो बाकी सैलड बच जाता है वो मैं फ्रिज में रख लेती हूँ ताकि मुझे अगर दो तीन घंटों के बाद फिर भूख फील हो तो मैं वो वाली सैलड खा सकूँ। अगर आप अपने लिए सैलड बना रहे हैं तो आपने वेजिटेबल्स के साथ साथ इसमें फ्रूट्स ज़रूर शामिल करने हैं। बाहर का भी मैं खाती थी क्योंकि फ़ास्ट फ़ूड आखिर वो भी खाना होता है, कहीं बाहर तो जाना ही पड़ता है, तो मैं वो भी खाती थी, लेकिन मैं पोर्शन कंट्रोल करके खाती थी। यानी कि जितना मैं पहले खाती थी उससे मैं कम खाना शुरू हो गई थी। और अभी तो हमारा बाहर जाना जो है वो वीकेंड के वीकेंड ही होता है क्योंकि बच्चे स्कूल गोइंग हैं। लेकिन क्योंकि शादी के शुरू में मेरा वेट इसलिए इतना ज़्यादा गेन हुआ था कि हम लोग बहुत ज़्यादा होटलिंग करते थे, डेली ही हम लोग बाहर सैर सपाटा करने जाते थे और डिनर बाहर से ही मैं और मेरे हस्बैंड करते थे। तो बस इस तरह से बाहर का खाना खा खा के और फास्ट फूड खा खा के तो बस मेरा वेट इतना ज़्यादा गेन हो गया था। तो अभी ये है कि इस रूटीन को हम लोग वीकेंड पे ले आए हैं कि वीकेंड पे ही जाना होता है, तो इतना तो चीट डे बनता है क्योंकि वीक में वन डे आपका चीट डे होना चाहिए। लेकिन क्योंकि मुझे पता होता है कि शाम को जाना है तो फिर मैं दिन के टाइम जो लंच कर रही होती हूँ उसको मैं बैलेंस कर लेती हूँ। डिनर में जो भी घर में बना हो तो मैं वही खा लेती हूँ, चाहे वो राइस हो, रोटी हो, सालन हो, दाल हो, गोश्त हो, चिकन हो, पुलाव हो, बिरयानी हो या कुछ भी हो, तो जो भी घर में पका हो तो बस मैं वही खा लेती हूँ। लेकिन मैं क्या करती हूँ कि भूख रख के खाती हूँ, यानी कि बहुत ज़्यादा पेट भर कर नहीं खाती हूँ, लेकिन जो भी घर में रूटीन का बना हो तो मैं वही खाती हूँ।
क्योंकि हम हाउसवाइफ्स के पास इतना टाइम तो नहीं होता कि हम लोग डेली अपने लिए कुछ ना कुछ अलग से मील तैयार कर रहे हों, क्योंकि ऐसा हम चंद दिन कर लेंगे, फिर एक दिन आएगा जब हम बिल्कुल ही फेडअप हो जाएंगे और बिल्कुल हम लोग मोटिवेट होना ही छोड़ देंगे। तो इसलिए मैं वही रूटीन फ़ॉलो करती थी जिसे मैं डेली फ़ॉलो कर सकूँ। इसलिए जो भी घर में बना होता था मैं डिनर में वही खा लेती थी, लेकिन भूख रख के खाती थी। डिनर मैं सोने से तीन घंटे पहले कर लेती थी और डिनर करने के बाद पानी बिल्कुल नहीं पीती थी। एक घंटे के बाद अगर मेरा दिल करता था तो मैं पानी पीना शुरू करती थी, वरना एक घंटे के अंदर अंदर मैं बिल्कुल भी पानी नहीं पीती थी। और अब बात कर लेते हैं चीट मील्स की, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जी महीने में एक बार या दो बार या वीक में वन टाइम तो चीट मील होना ही होना चाहिए। तो मैं चीट मील खाती थी और अभी भी खाती हूँ। किसी भी चीज़ की पाबंदी मैं अपने पे नहीं लगाती थी, कोई क्रेविंग में बदलने नहीं देती थी। लेकिन ये है कि मैं उसका पोर्शन कंट्रोल करके खाती थी। ज़ाहिर है कि अगर आप बहुत ज़्यादा खा रहे हैं तो फिर तो ऑब्वियसली आप वेट गेन करेंगे ही करेंगे। तो लेकिन मैं खाती थी, लेकिन उसका पोर्शन मैं कम कर देती थी। अगर आप इन चीज़ों को बिल्कुल ही खाना छोड़ देंगे और अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल ही निकाल फेंकेंगे तो फिर क्या होगा कि जब आप दोबारा कभी से ये चीज़ें खाना शुरू करेंगे तो फिर ये आपका वेट बहुत तेज़ी से बढ़ाएंगी और ये भी हो सकता है कि फिर आपका स्टमक इन चीज़ों को कबूल ही ना करे। तो इसलिए इन सब चीज़ों को साथ लेकर चलना चाहिए, लेकिन आपने पोर्शन कंट्रोल करके खाना है, थोड़ा-थोड़ा खाना है, लेकिन खाना ज़रूर है। इसके अलावा मेरी एक बहुत ज़्यादा हैबिट थी जो कि मैंने अभी तक कंटिन्यू रखी हुई है कि मैं सोने से पहले ग्रीन टी का एक कप ज़रूर पीती हूँ और उसमें मैं हाफ़ लेमन ऐड कर लेती हूँ। तो ये आदत मैं स्किप नहीं करती हूँ और इस आदत से मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। और इसके अलावा मैं चहलकदमी करती हूँ, जब भी मुझे मौका मिले मैं वॉक करती हूँ, ख़ुद को एक्टिव रखती हूँ, काम करना, चलना फिरना मैं ज़्यादा पसंद करती हूँ। तो जी ये थी मेरी weight loss journey की कुछ शेयरिंग। I hope कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सर्कल में मौजूद मेरी पिक्चर को क्लिक कर दें। मुलाकात होगी आपके साथ नेक्स्ट वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।